Hello friends, welcome back my YouTube channel MS Maths, जहां अपलोड करता हूं BSc mathematics, physics and IIT JAM and agriculture mathematics से रिलेटेड वीडियो लेक्चर। तो Agriculture mathematics से रिलेटेड वीडियो लेक्चर्स में इक्वेशन जो टॉपिक है उसके बारे में बात हम यहाँ पे कर रहे हैं। सो फर्स्ट सेमेस्टर में जो मैथमेटिक्स आती है उसके जो भी टॉपिक्स हैं वो आपको यहाँ पे मिलेंगे मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और हमारी वेबसाइट पे भी जरूर विजिट करें। इससे प्रीवियस वीडियो जो मैंने इसके बनाए हैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पे हम बात करने वाले हैं ऐसी इक्वेशन के सॉल्यूशन के बारे में जिसको हम Quadratic Equation में कन्वर्ट करके सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, वो Quadratic Equation होती नहीं है लेकिन हम उसको कन्वर्ट करते हैं। देखो, Quadratic Equation का मतलब होता है जिसकी डिग्री, ऐसी इक्वेशन जिसकी डिग्री टू होती है, लेकिन अगर आप देखें यहाँ पे इसकी डिग्री टू नहीं है। If you can see here the degree of this equation is not two, degree जो है वो टू नहीं है। तो ऐसे इक्वेशन को हम क्या करेंगे, कन्वर्ट करेंगे, रिड्यूस करेंगे। So the solution of reducible into equation है ना, इक्वेशन को हम रिड्यूस करेंगे, the solution of equation reducible into the Quadratic Equation, हम उसको Quadratic Equation में रिड्यूस करेंगे and then we'll find the solution of that equation. So इसमें दो टाइप के होता है। पहला टाइप जो है वो आता है कि when the power of x is one term in, uh, like power of x in one term two times of its power is another term. Two times होनी चाहिए। जैसे यहाँ पे देख लो, दो गुनी है एक बटा ग्यारह के, एक बटा ग्यारह के दो गुनी पावर है। जैसे यहाँ पे एक बटा ग्यारह है तो यहाँ पे क्या है, एक बटा ग्यारह की पावर दो। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपको कहूँ x power two by five plus six x power one by five, इन दोनों में देख लो इसके पावर की दोगुनी है ना, कह रहा ना another power, two times of its power in another term, इस टर्म के पावर का दो गुना होना चाहिए। अब मान लीजिए अगर यहाँ पे सात बटा पांच है तो यहाँ पे चौदह बटा पांच होनी चाहिए, मतलब टू टाइम्स होनी चाहिए उसकी। ठीक है, तो टू टाइम्स होनी चाहिए, तो हम उसको कैसे रिड्यूस करेंगे वो हम यहाँ पे देखेंगे। तो रिड्यूस करने का बड़ा सिंपल सा, अ, मेथड होता है यहाँ पे, वो मेथड है वो क्या है आप देखो। अगर मैं यहाँ पे ये वाला जो टर्म है इसको मैं क्या लेट कर देता हूं, माना x बटा x पावर एक बटा ग्यारह जो है वो y है, यानी x power one by eleven is equal to y। अब मैं इसकी जगह अगर y रख देता हूं तो इसका मतलब क्या हो गया, x power one by eleven का whole square minus five x power one by eleven plus six is equal to zero. इसकी जगह अगर मैं y रख रहा हूं तो ये क्या हो जाएगा, y square minus five y plus six is equal to zero. भैया ये पूरी इक्वेशन क्या बन गई, Quadratic Equation बन गई। इस Quadratic Equation को हम बिल्कुल इजीली सॉल्व कर सकते हैं with the help of Shridharacharya method. अब श्रीधराचार्य मेथड लगा दो यहाँ पे, श्रीधराचार्य मेथड लगा दो, या फिर आप, अ, से, Factorization method, square method, graphical method, जो आपको अच्छा लगे वो लगा दो। मैं यहाँ पे श्रीधर आचार्य मेथड लगा रहा हूँ। X is equals to minus b plus minus b square minus four a c upon two a वाला फॉर्मूला लगा दो। A की वैल्यू यहाँ पे वन है, b की वैल्यू यहाँ पे माइनस फाइव है और c की वैल्यू सिक्स है। ये वैल्यू पुट कर दो इसके अंदर। ये क्या हो जाएगा, b की वैल्यू माइनस फाइव है तो माइनस माइनस फाइव और आगे माइनस है, प्लस माइनस ये हो जाएगा root of b square. B square मतलब कितना है, बी स्क्वायर मतलब कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, फाइव का square twenty five minus four into a की वैल्यू वन है, सी की वैल्यू कितना है सिक्स है, अपॉन क्या हो जाएगा यहाँ पे टू इंटू वन हो जाएगा क्योंकि ए की वैल्यू वन है। तो x is sorry यहाँ पे x मत लिखो, यहाँ पे y लिखो क्योंकि हम y की वैल्यू की बात कर रहे हैं। तो y is equals to ये हो जाएगा, तो y is equals to क्या हो गया यहाँ पे प्लस का फाइव, ठीक है, ये हो जाएगा प्लस फाइव प्लस माइनस, ये हो जाएगा root of twenty five minus twenty four upon ये क्या आ जाएगा टू हो जाएगा। इसको सिंप्लीफाई कर दो तो ये हो जाएगा five plus minus root of one upon क्या हो जाएगा टू, रूट वन की वैल्यू वन होती है तो ये हो जाएगा five plus minus one by two, एक प्लस ले लो एक माइनस ले लो। जब हम प्लस लिखेंगे तो क्या हो जाएगा five plus one by two, तो यार y की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारे पास में सिक्स बाई टू कितना होता है थ्री होता है, एक वैल्यू आ जाएगी थ्री और एक वैल्यू माइनस करके देख लो y minus one, five minus one by two, तो y is equals to four by two, मतलब एक वैल्यू हमारे पास में टू आ जाएगी। अब y की वैल्यू है, ये x की वैल्यू नहीं है, हमको तो क्या कह रहा है find the value of x, इसका find the value of x मतलब आपको इसका सॉल्यूशन करना है, मतलब आपको इसका सॉल्यूशन करना है। अभी हमारे पास में किसकी वैल्यू आई है, सिर्फ y की वैल्यू आई है, और we know that y is equals to x power eleven. तो अब देखना हमारे पास में y की वैल्यू है और अगर मैं इस पावर को इधर लाऊँगा ना तो ये y पावर इलेवन हो जाएगी। X की वैल्यू निकालनी है मुझे, x की वैल्यू निकालनी है y पावर इलेवन, तो एक x की वैल्यू क्या आ जाएगी, x1 कह दूँगा मैं उसको, क्या आ जाएगी ये y1 कह दो, इसको y2 कह दो। अगर मैं x1 लिखूँगा तो यहाँ क्या आ जाएगा y1 पावर इलेवन, मतलब क्या हो जाएगा थ्री पावर इलेवन। और x2 की मैं बात करूँगा तो क्या हो जाएगा y2 पावर इलेवन, मतलब क्या आ जाएगा टू पावर इलेवन। ये इसके आंसर हो जाएँगे। ऐसे हम किसी भी इक्वेशन को इस टाइप के ना, जिसकी इक्वेशन दोगुनी होती है, मतलब यहाँ पे और यहाँ पे हम दो ना सेम टर्म रख सकते हैं। देख लो आप यहाँ पे, यहाँ पे भी मैं y रखूँ और यहाँ पे भी y रखूँ। मान लो अगर यहाँ पे, मान लो अगर यहाँ पे कुछ और होता, मान लो अगर यहाँ पे सात बटा दो होता तो मैं उसको क्या सिंप्लीफाई कर सकता, नहीं कर सकता था। तो ये एक स्पेशल केस है, अगर इस टाइप का आपको आपको मिलता है तो आप ऐसे इसको सॉल्व कर सकते हैं। और आप इस कन्वर्ट होने के बाद में आप कोई सा भी मेथड लगाओ, इसको आप फैक्टराइजेशन से बहुत इजीली कर सकते हो। थ्री एंड टू फैक्टराइजेशन से भी कर सकते हो। फाइव स्क्वायर माइनस यहाँ पे क्या आ जाएगा, आ, ये हो जाएगा थ्री वाई, हाँ माइनस थ्री वाई हो जाएगा और minus two y plus six हो जाएगा। इसको फैक्टराइजेशन से भी कर सकते हो, टू एंड थ्री आंसर आएगा। आगे बढ़ते हैं, हम टाइप नंबर टू के बारे में बात करते हैं। अब देखो ये टाइप नंबर टू है। अब टाइप नंबर टू में क्या होना चाहिए आपके पास में, ये फॉर्मेट होना चाहिए, ए पावर A x power four b x cube c x square b x plus a मतलब इधर भी ए होना चाहिए, इधर भी ए होना चाहिए। देख लो आप यहाँ पे क्वेश्चन देख लो आप यहाँ पे, इधर वन है तो इधर भी वन है, इधर वन है तो इधर भी वन है और बीच में क्या है? माइनस फोर है। मतलब यहाँ से ए की वैल्यू वन है बी की वैल्यू वन है और सी की वैल्यू माइनस फोर है। ये तीन इसमें क्या है? कॉफिशियंट है। ठीक है? मतलब यहाँ पे भी यही आएगा, यहाँ पे भी यही आएगा। मतलब इसकी फॉर्मेट क्या हो जाएगी? फॉर्मेट होगी a x power four b x cube plus c x square plus b x plus a is equal to zero ये Equation है। इसको हम कन्वर्ट करेंगे रिड्यूसेबल इसको हम रिड्यूस करेंगे उसके अंदर। तो कैसे रिड्यूस करेंगे? थोड़ा सा इसके अंदर आपको लाइक इसमें क्या करना होता है, थोड़ा इसका लॉन्ग प्रोसेस है। कैसा प्रोसेस है? हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करके देखते हैं। अगर मैं इस क्वेश्चन को यहाँ पे सॉल्व करता हूँ तो ये हम यहाँ पे सॉल्व करते हैं और देखते हैं इसको कैसे सॉल्व करेंगे। सबसे पहला काम होता है आपको यहाँ पे क्या करना, जैसे ये Equation है, इसको हम यहाँ पे लिखेंगे x power four plus x cube minus four x square plus x plus one is equal to zero. अब हम क्या करेंगे, जो हमारे पास में हमको क्या करना है, एक्स स्क्वायर का टर्म बनाना है, तो हम क्या करेंगे, एक्स स्क्वायर का डिवाइड कर देंगे। क्या करेंगे, डिवाइडिंग बाय डिवाइडिंग, हम क्या करेंगे, डिवाइडिंग बाय एक्स स्क्वायर, हम यहाँ पे एक्स स्क्वायर का डिवाइड कर देंगे सब में। तो सब में एक्स स्क्वायर का डिवाइड करूँ तो x power four upon x square plus क्या हो जाएगा, x cube upon x square minus four है x square upon x square plus x upon x square plus one upon x square is equal to zero. तो ये क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर हो जाएगा, दो एक्स कट हो जाएँगे। ये क्या हो जाएगा, तीन दो एक हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा यहाँ पे, प्लस वन अपॉन एक्स हो जाएगा और ये हो जाएगा one upon x square is equal to zero. अब क्या करना है देखो, अब यहाँ पे क्या करना है, ये जो एक्स स्क्वायर वाले दोनों ना इसको पास में लाओ, x square plus one upon x square plus क्या है आपके पास में वन अपॉन एक्स स्क्वायर। आप यहाँ पे क्या करो, इसको क्या करना है, यहाँ पे एक्चुअली जो x का गुणांक है, जो इसमें क्या करना होता है एक्चुअली आपको यहाँ पे थोड़ा सा सोचना होता है। देखो मैं आपको बताता हूँ क्या करना है, ठीक है। यहाँ पे प्लस क्या क्या हो जाएगा, प्लस एक्स हो जाएगा, माइनस यहाँ पे क्या आ जाएगा, ठीक है, माइनस यहाँ प्लस एक्स माइनस ये हो जाएगा four plus one upon x is equal to zero. इसको मैंने क्या किया, इसके पास में लिखा और कुछ नहीं किया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे दो को जोड़ेंगे और दो को घटाएँगे। मतलब आपको दिमाग लगाना है कि कहाँ से स्क्वायर रूट बन सकता है, सेम स्क्वायर रूट बनना चाहिए। कैसे देखो, समझना स्क्वायर रूट कैसे, अगर हम यहाँ पे ये टर्म, ये टर्म और ये टर्म ले लेते हैं, x square plus one upon x square plus two, अगर हम इसको लेते हैं तो ये क्या है, ए स्क्वायर प्लस ये क्या हो जाएगा, बी स्क्वायर प्लस ये क्या हो जाएगा, टू ए बी। करके देख लो, करके देख लो, इसको सिंप्लीफाई करके देख लो। ए की जगह मैं एक्स रखूंगा तो एक्स स्क्वायर, बी की जगह वन अपॉन एक्स रखूंगा तो ये वन अपॉन एक्स का whole square plus two into x और ये हो जाएगा वन अपॉन एक्स, ये कट हो जाएगा। आंसर आप देख लो, x square plus one upon x square plus two, यही तो आ रहा है सेम। तो मतलब क्या करना आपको, थोड़ा सा उल्टा प्रोसेस, उल्टा चलना है, ठीक है। तो हम यहाँ से क्या कर रहे हैं, इसके लिए स्क्वायर रूट बना रहे हैं, पूरा कंप्लीट स्क्वायर बना रहे हैं। तो इसको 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 लेंगे तो ये क्या हो जाएगा, x plus one upon x का होल स्क्वायर हो जाएगा। और अगर हम इसकी बात करते हैं, ये टर्म और ये वाला टर्म, सॉरी एक सेकेंड, हम्म, ये वाला टर्म और ये वाला टर्म, इसको साथ में ले लो, प्लस क्या हो जाएगा, x plus one upon x. ध्यान ये रखना है कि जो टर्म यहाँ पे बनता है वो का वो टर्म यहाँ पे बनना चाहिए, दोनों जगह सेम टर्म बनना चाहिए। अब माइनस फोर और माइनस टू कितना हो जाएगा, minus six is equal to zero हो जाएगा। अब एक काम कर सकते हैं आप यहाँ पे, हम यहाँ से क्या कर सकते हैं, let x plus one upon x को यहाँ पे आप y मान लो, इसको y मान लो, तो ये क्या हो जाएगा, y square plus y minus six is equal to zero. इसको आप क्या करो, फैक्टर से सॉल्व कर लो, फैक्टराइजेशन से सॉल्व कर लो। फैक्टराइजेशन से करोगे तो ये क्या हो जाएगा, वाई स्क्वायर प्लस ये हो जाएगा three y plus two y, sorry three y minus two y minus six is equal to zero. Y को कॉमन ले लो तो वाई प्लस थ्री हो जाएगा, इधर से टू को कॉमन ले लो तो वाई प्लस थ्री हो जाएगा। ये क्या आ जाएगा, वाई प्लस थ्री और ये हो जाएगा y minus two is equals to zero. ये आ जाएगा y is equals to minus three and ये हो जाएगा y is equals to plus का टू। ये y की वैल्यू आई, हमको तो x की वैल्यू चाहिए, लेकिन भैया y जो है ना वो क्या है, x plus one upon x is equals to minus three है। इसको सिंप्लीफाई कर दो, इसको सिंप्लीफाई कर दो, एलसीएम ले लो, एलसीएम लोगे तो क्या हो जाएगा, x square plus one is equals to three x, मतलब ये पूरा नीचे आ जाएगा, इस x को आप उधर भेज दो। अब इसको इधर लाओ तो ये क्या हो जाएगा, x square minus three x plus one. Again आप इसका क्या करो, फैक्टराइजेशन कर लो, अगेन आप इसका फैक्टर कर लो, फैक्टर करो या फिर आप इसको श्रीधर आचार्य मेथड, इसको आप श्रीधर आचार्य मेथड से सॉल्व कर लो। हमने क्या रखा देखो, वापस समझ लो, y is equals to हमने माइनस थ्री रखा, माइनस थ्री रखने पे हमारे को क्या मिला यहाँ पे, हमारे को यहाँ पे मिला x square minus three x plus one, plus one is equals to zero. अब आप क्या करो, x is equals to minus b plus minus root of b square minus four a c upon two a वाला फॉर्मूला ले लो। ये लिख दो आप, b की वैल्यू कितना, माइनस थ्री माइनस माइनस कितना हो जाएगा, plus three plus minus b का स्क्वायर कर दो, कितना होता है, b का स्क्वायर करेंगे यहाँ पे नाइन हो जाएगा, b का स्क्वायर नाइन हो जाएगा, तो ये हो जाएगा nine minus four a c, a का वैल्यू वन है, a का वैल्यू वन है, प्लस क्या हो जाएगा यहाँ पे ये वन हो जाएगा, c का वैल्यू भी वन है, अपॉन क्या आ जाएगा टू इंटू वन हो जाएगा। तो x is equals to क्या आ जाएगा, प्लस थ्री।
प्लस माइनस ये हो जाएगा रूट ऑफ़ फाइव, नाइन में से पाँच जाएगा रूट फाइव अपॉन टू आ जाएगा। तो x की वैल्यू क्या मिलेगी आपको यहाँ पे, x की वैल्यू मिल जाएगी three plus root five by two, ये एक्स वन हो जाएगा। एक्स टू कितना हो जाएगा, x माइनस एक्स टू कितना हो जाएगा यहाँ पे three minus root five by two, मतलब एक इक्वेशन से दो रूट मिलेंगे। अच्छा एक बात बताता हूँ आपको, हाईएस्ट पावर कितनी है इसकी, इसकी हाईएस्ट पावर फोर है, तो इसके चार रूट होंगे, दो इससे निकलेंगे और दो इससे निकलेंगे। अब आप क्या करो यहाँ पे, अब आप क्या करो y is equals to दो रख दो, मतलब x plus one upon x is equals to two, मतलब x square plus one is equals to two x हो जाएगा। क्या हो जाएगा ये x square minus two x plus one is equals to zero. Again आप इस फॉर्मूले का यूज कर दो, x is equals to minus b मतलब ये हो जाएगा प्लस का two plus minus root of b square minus मतलब फोर माइनस ये हो जाएगा फोर और ये आ जाएगा आपके पास में यहाँ पे फोर हो जाएगा और ये आ जाएगा x is equals to one आ जाएगा। भाई ये यहाँ पे वन हो जाएगा और यहाँ पे इसकी वैल्यू भी वन हो जाएगी, अपॉन ये हो जाएगा वन। तो ये तो सीधा दिख रहा है ना x, ये भैया सीधा दिख रहा है x माइनस वन का होल स्क्वायर है। फिर भी आपको बता देते हैं यहाँ पे two plus minus zero upon two हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा यहाँ से वन आ जाएगा, मतलब x की वैल्यू क्या मिलेगी आपको यहाँ से, एक्स थ्री की वैल्यू भी वन मिलेगी, एक्स फोर की वैल्यू वन मिलेगी, आपको यहाँ से चार रूट मिलेंगे। जितनी पावर होती है ना उतने रूट मिलते हैं, दो रूट यहाँ से मिल गए, दो रूट यहाँ से मिल गए, तो चार। हाईएस्ट पावर कितनी है, हाईएस्ट डिग्री कितनी है, फोर है। तो हमने यहाँ पे हमारे पास में इसका कोई मेथड नहीं है, फिर हमने क्या किया इसको Quadratic Equation में चेंज करके इस वाले इक्वेशन को हमने यहाँ पे सिंप्लीफाई किया है। आई होप आपको ये पूरा टॉपिक जो है वो अच्छे से क्लियर हो गया होगा। So thanks for watching my video, keep watching MS Maths और इसी टाइप के फॉर मोर वीडियोस और Agriculture BSc Mathematics से रिलेटेड जितने भी वीडियोस है वो देखने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। Thank you, bye bye.